हमारा बस ये उद्देश है कि जो पुरानी पेंशन है वो उसकी बहाली की जाए नमस्कार साथियों मैं हूँ मनोजली गड़ी और मेरे साथ में स्वास्त कर्मी खड़े हुए और यकिनन इनके पास आने का मतलब कोई करांती कारी कदम उठाना इनका उद्देश है आई ये बात करते हैं कि जो इनका परचार परसाथ चल रहा है दिल्ली जाने के लिए उसके पीछे क्या उद्देश है मेरा नाम शबनम प्रशाथ है और मैं दीन देला स्पताल पे नर्से संग में अध्यक्ष हूँ और पहली तारिक पहली अक्टूबर को हमारी सभी बहने और सभी वो जन जिनकी पुरानी पेंशन नहीं है बड़ी भारी संक्या में दिल्ली राम लीला मैदान पर उपस्तित होने जा रहा है सभी से मेरा अनुरोध है कि सब जन वहां जाके अपनी मांगों को रखें और जादा से जादा संक्या में वहां पहुँचें राम लीला मैदान में एक तारिक को भारी समर्थन में जाना की कोशिश करें सब लोग सारी मेरी बहन मेरे भाई जितने भी हैं जितने भी जरूरी नहीं है कि नर्सिंग ही हों, टीचर्स हों, सब राज्यकर्मी, सब उत्तरप्रदेश की जितने भी सरकारी लोग हैं वो लोग भारी संख्या में जाएं ताकि हम लोग सरकार से हम ये गोहार लगा सकें हम एक विंती कर सकें कि हमारी मांग को हमारी पेंशन को सुनवाई करी जाए जो कि हमारे बुढ़ापे की लाठी है हमारे हम लोग एक अक्टूबर को हमारा स्टार्टिंग पॉइंट दीन दियाल से हमारी बसा जाएगी हम लोग यहां से बैठेंगे कुछ लोग जो दीन दिय पर इंडिया का अटेवा संगठन के द्वारा वहां पर जिंतर मंतर पर अपनी बात रखने के लिए उससे पूरे यूपी के पूरे देश के लोगों से आवन करता हूँ सरकारी करमचारियों कि अपनी बात flour को हम को पहुंचने मेरी विंती है सब ही लोग क्योंकि बढ़ापे का हमारा एक ही साहरा होता है पुरानी पेंशन मिले सब को जिसे के हम बढ़ापे में कुछ लोग कुछ करने लाइक नहीं होते हैं तो यह सरकार का यह अपनी बात हम रख रहें और सरकार से हम अनुरोद करते हैं कि वह हमारी बात को मानें और हमारा सयोग करें जाम मोदी जी कह रहे हैं कि हम विश्रू गुरू बनाएंगे देश को आगे बढ़ाएंगे और क्या कहना चाहेंगे इसको हम मोदी जी कि आप सबसे पहले नमश्कार करेंगे दिल से और इस चीज की करना चाहूंगी जैसे कि वह देश के गुरू बन रहे हैं और बता रहे हैं कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जिस तरह से हम लोग अपने विभाग में अपने मरीजों की अपनी जनता की सेवा करते हैं दिन रात रहके तो हम चाहते हैं कि हमारी जो पैंशन है जो बुड़ की सेवा कर रहे हैं वैसी हम निरंतर उस सेवा में लगे रहे हैं हमें भी 15-16 साल हो गया है इस नोकरी को करते हुए और यही आसरा है कि आज नहीं कल नहीं कभी तो पेंशन बहल की जाएगी तो यही बिंती करती हूं कि मोदी जी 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 हमारा पूरा सहयोग रहेगा पहले नहीं अभी तक नहीं है तब भी हम अपना पूर्ण योगदान दे रहे हैं अपनी सेवा में और बस यह कोरोना के टाइम पे जहां कोई अपने मरीजों को नहीं चूरे थे वहां नर्सेज और डॉक्टर्स खड़े थे वहां देश्की सेवा के लिए हमने अपने कि द्रिश्टी करेंगे सभी लोगों पर और पोरानी पेंशन बहाल करेंगे बस मेरा यहीं कहना है सबसे की सब एकतरित होएं एक तामे ही ताकत है सब लोग मिलके चलें पहली अक्टूबर को दिल्ली राम लीला में और हम सब अपनी पेंशन की बहाली के लिए मोजी जी से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो हम पर अपनी दयाद रिश्टी बनाए